हिंदुस्तान जिन्दाबाद था और जिन्दाबाद रहेगा फिल्म गदर का ये डायलोग सवनी देवल ने नहीं बलकि बाडमीर की तपती धर्टी पर सवनी देवल को देखने के लिए उम्री भीडने सुनाए सनी देवल का काफिला जैसे जैसे बढ़ा नारा लगाने वालों की आवाज उसी हिसाब से तेज होती गई हाल ही में बीजेपी में शामिल हुए सनी देवल राजस्तान के बाडमीर में रोड सो करने पहुँचे देखने से ही अंदाजा लग जाता है कि वे जनता के बीच कितने लोग प्रिये हैं राजस्तान में बीजेपी मिशन 25 को पूरा करने में जी जान से जुटी है चुनाओ परचार के दोरान बाडमीर में सनी देवल को उतार कर बीजेपी ने ग्लैमर का तड़का लगाया बीजेपी ने सनी देवल को पंजाब के गुरुदासपूर से टिकट दिया है गुरुदासपूर से सनी को टिकट मिलने के बाद से कैप्टन अमरेंदर सिंग के मुश्किले बढ़ गई है इस लिए सनी देवल पर निशानत साथते हुए उन्होंने कहा कि फिल्मी फोजी है और मैं असली असल में सनी देवल की फिल्म में छवी एक योध्धा की है जो देश पर अपनी जान छिड़कता है पंजाब में पुरु सैनिको और सैनिको की वोट बड़ी संख्या में है ऐसे में सनी देवल की रह आसान होती दिख रही है कॉंग्रिस तनी देवल की इस बढ़त को कम करने की कोशिश में जी जान से जुटी है Bureau Report News of India